Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज की video में हम बात करेंगे कि जो पहले की धाई माँ हुआ करती थी या पहले की जो 60 या 70 साल की लेडीज़ें हुआ करती थी, वो पेट को टच करके कैसे बता देती थी कि आपके Garbh me ladka पल रहा है या लड़की पल रही है। दोस्तों, पहले की महिलाओं के अनुसार कुछ लक्षण हुआ करते थे जिनसे महिलाएं आसानी से जान जाती थी या अंदाज़ा लगा लेती थी कि गर्भ में Baby boy है या बेबी गर्ल है, या फिर गर्भ में बेबी मूवमेंट कैसे करता है, इससे भी वो अंदाज़ा लगा लेती थी। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, यूजफुल होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक भी करें। सबसे पहले बात करेंगे कि प्रेग्नेंट लेडीज़ के पेट को टच करके वो कैसे पता लगाती थी कि गर्भ में बेटा है या बेटी है। दोस्तों, अगर आपके राइट साइड में ज़्यादा भारीपन, हलचल, बेबी की किक या प्रतिक्रिया महसूस होती थी तो उनका कहना होता था कि गर्भ में Baby boy पल रहा है। लेकिन यही अगर राइट साइड में होता था, राइट साइड में किसी भी प्रेग्नेंट महिला के ज़्यादा भारीपन रहता था, ज़्यादा हलचल रहती थी, यानी कि उन्हें समझ में आता था कि बेबी राइट साइड में है, तो ऐसा वो कह देती थी कि गर्भ में बेबी गर्ल पल रही है। देखिए friend's, गर्भ में बेबी बीच में नहीं होता है, या तो वो राइट साइड में होता है या फिर वो लेफ्ट साइड में होता है। और ज़रूरी नहीं है कि अगर बेटा होगा तभी वो राइट साइड होगा या फिर बेटी होगी तभी वो लेफ्ट साइड होगी। बेटा या बेटी किसी भी तरफ हो सकते हैं। ये हमारे बड़े बुजुर्गों के द्वारा सिर्फ लगाए गए अंदाजे हैं जो कभी सही और गलत भी हो जाते हैं। ये सिर्फ एक तुक्का है जो लग गया तो लग गया और नहीं लगा तो कोई बात नहीं। दोस्तों, इस बारे में मैं अपना लक्षण आपसे शेयर करूं तो मुझे Baby boy के टाइम पे मेरा बेटा लेफ्ट साइड में भारीपन महसूस होता था, लेकिन चौथे मंथ से उसकी हलचल मुझे राइट साइड पे महसूस होने लगी थी। बात करेंगे दूसरे लक्षण की जो बड़े बुजुर्ग महिलाओं के द्वारा या 70 से 80 साल की महिलाओं के द्वारा कहे जाते हैं, ज़्यादातर वो सही होते हैं, लेकिन इसका कोई साइंटिफिक प्रूव नहीं है कि ये बातें सही ही हैं। दोस्तों, ये ओल्ड वाइफ्स के द्वारा कही जाती हैं, लोग इन्हें मानते भी हैं। तो दूसरा लक्षण है, अगर Baby boy आपने कंसीव किया है तो वो आपके गर्भ में चौथे से पाँचवें महीने में हलचल करेगा, लेकिन आपने अगर बेबी गर्ल कंसीव करी है तो तीसरे से चौथे महीने तक आपको हलचल महसूस होने लगेगी। अब हम बात करेंगे इसके साइंटिफिक रीजन की। दोस्तों, अगर आपका बेबी हेल्दी है, उसने अच्छी तरह से डेवलपमेंट करना शुरू कर दिया है, तो आपको हलचल जल्दी महसूस होती है, चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की हो। दोस्तों, आपको 16 से 24 वीक तक बच्चे की हलचल महसूस हो जानी चाहिए। यही सबसे अच्छा समय माना जाता है आपके बेबी के हलचल महसूस होने का। दोस्तों, कहा जाता है कि अगर आपको हलचल बहुत जल्दी महसूस होती है तो आपने बेबी गर्ल कंसीव कर लिया है, और अगर आपको लेट से हलचल महसूस होती है तो आपने Baby boy कंसीव कर लिया है।
लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है दोस्तों, अगर आपका बेबी अच्छी तरह से डेवलपमेंट कर रहा है और वो अच्छी तरह से विकसित हो रहा है तो वो जल्दी हलचल करना शुरू कर सकता है, चाहे वो बेबी गर्ल हो या फिर चाहे Baby boy हो। तो आपको इन सारी बातों को मानने की ज़रूरत नहीं है, केवल इस बात को मैंने बताने की कोशिश करी है कि जो ओल्ड वाइफ्स के द्वारा बातें कही जाती हैं वो कितनी ज़्यादा प्रचलित है, लोग इन्हें कितना ज़्यादा मानते हैं और वो कहाँ तक सही होती है। दोस्तों ओल्ड वाइफ्स के द्वारा कही गई ये सबसे फेमस बातें हैं जिन्हें लोग बहुत ज़्यादा मानते हैं और इनका मैंने साइंटिफिक आपको प्रूफ भी बता दिया और आपको ये कहाँ तक मानना है और कहाँ तक नहीं मानना है ये आप तय करेंगे। बस मैं लास्ट में आपसे सिर्फ इतना ही कहूँगी कि बेटा हो या बेटी हो, दोनों को समान मानना चाहिए और समान होते भी हैं। बेटे या बेटी में कोई भी भेदभाव ना करें, क्योंकि उन्हें पैदा करने वाली भी एक माँ ही होती है और जो कभी लड़की थी। उम्मीद है video में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, यूजफुल लगी होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही pregnancy, डिलीवरी, बेबी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल deepa soni dot com को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी अगली video में, तब तक के लिए खुश रहिए, हेल्दी रहिए, स्वस्थ रहिए और अपनी pregnancy को स्वस्थ बनाने के लिए हमारे चैनल को देखते रहिए। धन्यवाद।